सारे किसान भाइयों को नमस्कार। आ, मैं राकेश तंवर इंडोफिल इंडस्ट्रीज़ लिमिटेड की तरफ से आप सारे जो भी किसान भाई इस वीडियो को सुन रहे हैं उसका बहुत तहे दिल से मैं स्वागत करता हूं। किसान भाइयों, आज हम लोग कुरुक्षेत्र के एक गांव किरमच में हैं और यहाँ पे हमारे किसान के खेत में जब हम लोग गए तो जाके हमने धान की जो फसल है उसमें 45 एकड़ में हमने घूम के देखा तो एक बीमारी जो है धान के अंदर हमें नज़र आई, जिस बीमारी का नाम है sheath blight. और ये जो sheath blight बीमारी है किसान भाइयों, इसके लिए मैं ये कोशिश करना चाहता हूँ कि sheath blight बीमारी के बारे में किसान को अच्छे से अच्छी जानकारी जो है वो दे पाऊँ। तो किसान भाइयों, अगर हम लोग sheath blight बीमारी की बात करते हैं तो ये किरमच के अंदर ही एक खेत में से हमने इस पौधे को उखाड़ा है। और अगर आप देखोगे ये धान के अंदर जो ये नीचे तने पे सफ़ेद रंग के दाग जो बने हुए हैं, ये दाग sheath blight बीमारी के हैं। और ख़ास करके इस बीमारी की जो शुरुआत है, जब धान अपना 45 से 60-65 दिन के आसपास का होता है तो उस टाइम पे sheath blight बीमारी खेत के अंदर आक्रमण कर देती है। लेकिन ज़्यादातर जो किसान है वो धान को जो है ऊपर से हरा भरा देख के और संतुष्ट रहते हैं, लेकिन ये जो बीमारी है sheath blight, ये हमेशा खेत की बाउंड्री से और हमेशा तने से इसकी शुरुआत होती है। अगर किसान भाई इस बीमारी को रोकना चाहता है तो उसके लिए पहले हमें ये जानना पड़ेगा कि ये बीमारी जो है वो फैलती क्यों है और क्या-क्या इसके कारण है बीमारी के फैलने के। सबसे पहला कारण है किसान भाइयों कि अगर किसान यूरिया खाद का, अगर नाइट्रोजन खाद का ज़्यादा इस्तेमाल धान के अंदर करता है तो sheath blight बीमारी जो है वो खेत के अंदर आने के संभावना ज़्यादा होती है। अगर धान के अंदर खेत में लंबे टाइम तक अगर पानी खड़ा रहता है तो उसकी वजह से भी sheath blight बीमारी खेत में ज़्यादा बनती है। तीसरा कारण है कि अगर धान ज़्यादा गहरा लगा हुआ है उसके बावजूद भी खेत के अंदर sheath blight जो बीमारी है वो ज़्यादा बनती है। चौथा जो कारण है, अभी हरियाणा का अगर मैं बात करूं तो हरियाणा के अंदर अभी ये अगस्त का महीना है और रुक रुक के बारिश हो रही है। ये जो रुक रुक के बारिश हो रही है उसके तुरंत बाद मौसम खुल रहा है, तो उसमें मौसम में जो रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, जो मौसम के अंदर नमी है वो ज़्यादा बनी हुई है और उस नमी या मौसम के अंदर पानी की मात्रा ज़्यादा होने की वजह से sheath blight बीमारी जो है वो खेत के अंदर आक्रमण कर रही है। किसान भाइयों, sheath blight बीमारी एक फफूंदी की वजह से बनती है और उस फफूंदी का नाम है राइजोक्टोनिया सोलानी।
जिस टाइम पे किसान धान की कटाई करता है तो उस टाइम पे Sheath Blight बीमारी की जो फफूंद है, जो राइजोक्टोनिया सोलानी जो फंगस है, उसका जो सपोर जो पत्तों पे और तने पे रह जाता है, वो सारा का सारा क्या होता है, ज़मीन में मिक्स हो जाता है, ज़मीन में झड़ जाता है। अगली बार जब किसान खेत के अंदर धान लगाने के लिए जब पानी लगाता है और पानी लगाने के बाद वो जब ट्रैक्टर उसमें चलाता है, जब कद्दू करता है, तो उस टाइम खड़े पानी में जो Sheath Blight बीमारी का जो सपोर है, जो उसका अंडा है या जो उसका बीज है, वो पानी से हल्का होने की वजह से सारा का सारा ऊपर आ जाता है। और जिस टाइम किसान ट्रैक्टर से खेत में कद्दू करता है तो ट्रैक्टर में से खेत में कद्दू करते टाइम बहुत ज़्यादा खेत में झाग पैदा होती है, जो हवा के ज़रिए धीरे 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 करके खेत की एक बाउंड्री पे, खेत की एक डोल पे जाके इकट्ठी या जमा हो जाती है। और वहीं उस डोल से या खेत की उसी बाउंड्री से Sheath Blight बीमारी जो है वो खेत के अंदर नुकसान करना शुरू कर देती है। अब किसान भाइयों, अगर मैं बात करूं कि पूरे हरियाणा के अंदर Sheath Blight बीमारी रोकने के लिए किसान कौन सी दवा का स्प्रे करता है, तो उसमें ज़्यादा जो दवाइयाँ इस्तेमाल होती है उसमें पहली जो दवा है वो है सिंपल हेक्सा और दूसरी जो दवा है वो है सिंपल वेल्डा। लेकिन हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है किसान भाइयों कि अगर मैं इस खेत की बात करूं तो इस खेत के अंदर कम से कम जो धान के पौधे हैं वो एक लाख से ज़्यादा पौधे हैं। और हमने ये बताया कि Sheath Blight बीमारी जब खेत के अंदर आएगी तो वो कहाँ से शुरू होगी, वो खेत की डोल से शुरू होगी। यानी कहने का मतलब एक लाख पौधों में से ज़्यादा से ज़्यादा शुरुआती जो बीमारी है वो बीस पौधों में आ जाएगी, या बीस से पचास पौधों में आ जाएगी, या पचास से हज़ार पौधों में आ जाएगी। अगर किसान उस समय हेक्सा या वेल्डा जैसी दवाइयाँ स्प्रे करता है तो वो सिर्फ और सिर्फ क्यूरेटिव है, वो बीमारी को आने के बाद रोकती है। अब एक बात गौर करने की है कि ये दवाइयाँ जब किसान स्प्रे कर रहा है तो बीमारी जो है वो कहाँ पे है, सिर्फ खेत की जो डोल है, जो सरू के जो बीस, तीस, चालीस पौधे हैं उसके अंदर Sheath Blight है। तो ये जो दवाइयाँ हैं ये ज़्यादा काम कहाँ करेगी, जिस पौधे में बीमारी सिर्फ आई हुई है उस पे काम करेगी। बाकी जो खेत है उसके अंदर ये दवाइयाँ कोई काम नहीं करती है, क्योंकि ये दवाइयाँ प्रिवेंटिव नहीं है, बीमारी को आने से पहले नहीं रोक पाती है। अब अगर मैं बात करूं कि सबसे अच्छी दवा Sheath Blight बीमारी के लिए कौन सी किसान इस्तेमाल कर सकता है, तो वो जो दवा है वो इंडोफिल इंडस्ट्रीज लिमिटेड की ये जो आईगलेयर जो दवा है, इस दवा का किसान खेत के अंदर स्प्रे कर सकता है। इसके दो रे फायदे हैं। पहला फायदा क्या है कि मैंने बताया कि sheath ब्लाइट बीमारी खेत के अंदर जब घुसेगी तो सरू के 20, 30, 50, 100 पौधों के अंदर ये बीमारी घुसेगी। अगर किसान उस टाइम पे आईगलेयर का स्प्रे करेगा तो आईगलेयर एक ऐसी दवा है जो sheath ब्लाइट बीमारी आने के बाद भी काम करेगी और sheath ब्लाइट बीमारी को खेत में आने भी नहीं देगी। जैसे आज से 5-7 साल पहले पोलियो की दवा के लिए सरकार ने एक अभियान चलाया था कि 5 साल तक के जो बच्चे हैं उनको पोलियो की दवा पिलानी है, तो पोलियो की दवा पिलाने से उस बच्चे को ज़िंदगी भर पोलियो नहीं आएगा। तो उसी तरीके से आईगलेयर ऐसी दवा है कि किसान अगर खेत के अंदर आईगलेयर का डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ इसके हिसाब से अगर स्प्रे करेगा तो sheath ब्लाइट बीमारी जिस पौधे में है वो वहीं की वहीं कंट्रोल हो जाएगी और बाकी जो अपना खेत है जिस पौधे में sheath ब्लाइट बीमारी नहीं गई है उसके अंदर बीमारी को आने से रोक देगी। तो किसान भाइयों, मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट यही है कि अभी ये जो मौसम जो चल रहा है ये sheath ब्लाइट बीमारी के लिए काफ़ी अनुकूल है और राइजोक्टोनिया सोलानी जो फंगस है वो इस पौधे की तरह खेत में बीमारी फैला रही है। तो मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इंडोफिल इंडस्ट्रीज लिमिटेड की ये जो आईगलेयर दवा है डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से ज़रूर से ज़रूर स्प्रे करें और sheath ब्लाइट बीमारी जो है अपने खेत में रोकें और उसको आने से भी बचा के रखें। दूसरा जो फ़ायदा है किसान भाइयों, अगर किसान खेत के अंदर आईगलेयर दवा का स्प्रे करता है तो आईगलेयर दवा एक ऐसी अनोखी दवा है जो किसान पत्तों के ऊपर स्प्रे करेगा, पत्तों से ये दवा तने में जाती है और तने से ये दवा जड़ में जाती है, क्योंकि ये दवा पूर्णतया सिस्टमिक दवा है। आईगलेयर का स्प्रे होने के बाद में पौधे के अंदर चाहे पत्ता हो, चाहे तना हो, चाहे जड़ हो और चाहे आगे जाके झंडा पत्ता निकल रहा हो, हर जगह आईगलेयर दवा जो है उसका असर बना रहेगा। और एक तीसरा फायदा किसान को मिलेगा कि जैसे हम पकड़ते हैं ग्यारह इक्कीस, जो ग्यारह इक्कीस वैरायटी है वो 120 दिन की है, लेकिन sheath ब्लाइट बीमारी अगर खेत के अंदर ज़्यादा आ जाए तो ग्यारह इक्कीस जो वैरायटी है वो 120 दिन की बजाय तना सूख जाने की वजह से या नीचे पराल बन जाने की वजह से 120 दिन की बजाय वो 110 दिन या 105 दिन में पक के तैयार हो जाती है। उस वजह से क्या होता है, धान के अंदर जो ऊपर वाले दाने हैं और जो नीचे वाले दाने हैं वो खाली या थोथे रह जाते हैं। अगर किसान आईगलेयर दवा का खेत के अंदर स्प्रे करता है तो आईगलेयर दवा पौधे को लंबे टाइम तक हरा रखती है और जो तना है तने को लंबे टाइम तक हरा बनाए रखती है, जिसकी वजह से धान जो है वो पूरा समय लेके पकता है। और अगर धान, आप सभी को पता है किसान भाइयों कि अगर धान पूरा समय लेता है तो पूरा समय लेने की वजह से उसमें दानों में जो वज़न है वो भी अच्छा बनता है और बाली के अंदर जो दाने हैं वो पूरे भरते हैं और जो अपनी क्वालिटी है और जो अपनी पैदावार है वो बहुत अच्छी पैदावार हमें मिल जाती है। तो मेरे किसान भाइयों, अगर आप धान की खेती कर रहे हैं और sheath blight बीमारी अगर आपको लग रहा है कि खेत के अंदर आने वाली है या आ चुकी है, तो सबसे अच्छा जो उसको रोकने का तरीका है ये sheath blight के लिए रामबाण दवा आईगलेयर है। इसका डेढ़ सौ एम एल प्रति एकड़ के हिसाब से हम स्प्रे कर सकते हैं। अगर आप हाथ वाली टंकी से स्प्रे करते हैं तो आपको पंद्रह लीटर वाली जो टंकी है वो आठ टंकियां एक एकड़ में लगानी है। अगर आप बीस लीटर वाली टंकी का इस्तेमाल करते हो तो पाँच टंकियां, पाँच से छः टंकियां जो है आपको एक एकड़ के अंदर स्प्रे करनी है। और इसी के साथ मैं आप सभी का फिर से धन्यवाद करता हूं और मैं आप सभी से रिक्वेस्ट करता हूं कि धान के अंदर sheath blight बीमारी के लिए किसान जो है इंडोफिल इंडस्ट्रीज लिमिटेड की ये जो आईगलेयर दवा है इसका ज़रूर स्प्रे करें, क्योंकि अभी जो मौसम चल रहा है धान के अंदर वो sheath blight बीमारी को बहुत ज़्यादा बढ़ावा दे रहा है और इस sheath blight बीमारी को रोकने के लिए सबसे अचूक दवा, सबसे अच्छी दवा इंडोफिल इंडस्ट्रीज लिमिटेड की ये आईगलेयर है। बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.